बड़ी खबार उतर प्रदिश से लखनों से जहाँ पर सोशल डिस्टेंस नी की धज्या उड़ी है आलम बाग इलाके में सब्जी मंडी में आज जो बड़ी संक्या में पहुंच गए इस तोरान लोगों ने तमाम कोरोना प्रोटकॉल्स का पालन नहीं किया कोरोना नियमों की थज्या उड़ा करकनी कोरोना कर्फ्यू का सर्याम उलंगन होता दिखाए दिया यूपी में 24 घंटे में 29,000 से ज्यादा नएके सामने आ गया है 24 घंटे में यूपी में 285 लोगों की जान गई है बावजूद इसके लख्रों की ये तस्वीर आप देखिये लोग वहाँ पर बड़ी संक्या में पहुंच गए सबज्या लेने के लिए फल्पुल खरिदने के लिए लेकिन आप देखिये कुछ लोगों के चेरों पर ठीस से मास्क नहीं है लोग दूरी का धान नहीं रख रहे हालात अगर ऐसे ही रहे तो क्या आप उमीद कर सकते हैं कि कोरोना की चेंड पर ब्रेक लगाई जा सकती है कोरोना की बरती रफ्तार पर लगाम लगाई जा सकती है आलम बागी ये तस्वीर है और जिधर आपकी नजर जाएगी उधर भी आपको दिखाई देगी हमारे सहोगी बहाँ पर हालात का जैजा लेने के लिए पहुंचे उनके क्रिपोट आप देखिए कोरोना की रोक ठाम के लिए लखनव समेथ पूरे उत्तर प्रदेश में कर्फ्यू लगा हुआ है लेकिन लखनव की आलम बाग सब्जी मंडी का हाल क्या है ये आप स्वैम देखिए भारी भील नजर आ रहे है सोसल डिस्टेंसिंग की तो दजियां उड़ गई है जिस परपस के लिए यह कर्फ्यू लगाए गिया है वह परपस यहां पर खत्म होता दिख रहा है भाई साब इधर आईए भागये नहीं इद्वत आईए कर्फ्यू लगा हुआ है आप लोग बैठे हुए है इतनी भील करोना का संक्रमन इतनी महामारी फैली हुए यहां पर तैनाथ है लेकिन कोई जवाब नहीं दे रहे हैं लेकिन हमारे आते ही वह अब यहां सोचल डिस्टेंसिंग का पालन कर आते हुए दिख रहे हैं लेकिन यह तो बानगी भर अंदर देखिए जो सब्जी मंडी है वहां क्या हाल है विल्कुल लोग एक दूसरे के उपर चले हुए नजर आ रहे हैं और बिल्कुल जिस परपस से लगाए गया है यह करफ्यू है परपस बिल्कुल खत्म होता दिख रहा है बाई साब यह बताईए इतनी भीड में लोग निकले हुए सब्जी जरूरी है कि जीवन गलत है यह तो गलत है थोड़ा डिस्टेंज बना के खड़े होना चाहिए अब क्या कहा जा देखिए अंदर क्या हाले यह यहां से एंट्री पॉइंट है वहां पर ही भारी भीड नजर आ रही है और लोग बिल्कुल मालूम दे रहा है कि दुनिया का आखरी दिन है आज के बाद लग रहा है कि दुबारा मंडी इन्हें आना ही ना पड़े क्या क्रिद लाएं सब्सक्राइब हो रही इतनी एक दूसरी कुप लूम चले जा रहे हैं पर परिशान है कि किसे तरह से करोना को हराया जाए खतम किया जाए और आदमी मानने को तैयारी नहीं है पब्लिक लेकिन उसके बावजूद सोचल डिस्टेंसिंग का पालन होता हुआ नहीं दिख रहा है कि आप सब्सक्राइब खरिदने आए ना वेस्टने आपको देखा वीडियो अच्छा ना बेचने आए खरिदने आए खरिदने आए खाली घूमने आए कर्फ्यू देखने आए हैं खाली है फालतू है लेकिन घूमने निकल पड़ें बिना काम के ना इंस्पेटर सहाब इधर आई इधर आई इंसे हमने पूछा सब्जी बेचते हो या खरिदने आयो यह कुछ नहीं करते हैं खाली घूमने आए तो ऐसे कर्फ्यू लगा हुआ है यह कर्फ्यू लगा यह जो कर्फ्यू लगा हुआ है कर्फ्यू तो बिल्कुल यहां को मतलब नहीं तक टाइमिंग चल रहा है इस समय आपको पता नहीं है कि सरकार ने छे तारिक की सुबह तक साथ बिदा कर्फ्यू लगा दिया है जह से लेके 11 तक सब्जी ओ खुली रहेंगी ठीक है आप पत सब्सक्राइब है कि निफूरे पने हुए कितनी दूरी पर बने हुए है आप स्वेम देख लिए किसको यहां समझा ले जाएगा चलिए थीक है इस्पक्टर साहब कहा रहे हैं उनके बाद घंडा है तो हम भी मान लेते हैं कि दूर है लेकिन ये तैय आपको करना है कि लोग कितने दूर हैं देख लीजे कितने दूर हैं लोग और कैसे सोसल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं तो सरकार अपनी तरब से पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन सरकार की कोशिशों में जनता खुद पलीता लगाती हुई न यूज नेशन लखना हूं